Okay, hi everyone, this is Rashmi. आप सभी का यह Rashmi sinha चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। मैं अभी डिस्कस करूंगी आपका binary search algorithm program, in fact recursive program. Fine, तो रिकर्सिव प्रोग्राम के लिए हम आप लोगों के पास ये एग्जाम्पल लिए हुए हैं। तो आप लोग वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर दीजिए, ठीक है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और <clears throat> शेयर करना नहीं भूलिएगा, ठीक है। और हम लोग फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए, binary search आपको पता है कि इसमें तीन केस होता है। हम लोग हमेशा क्या करते हैं, मिडिल मिडिल पोजीशन को फाइंड करते हैं, और या तो एलिमेंट मिडिल मिड पोजीशन के बराबर होगा, या तो एलिमेंट मिड पोजीशन से बड़ा होगा, या तो एलिमेंट मिड पोजीशन से छोटा होगा, और तो कोई केस हो ही नहीं सकता। तो तीन केस है। यहाँ रिकर्सिव प्रोग्राम लिखने वाले हैं, इसका मतलब क्या है कि हम सेम फंक्शन को सेम फंक्शन से कॉल करवाएंगे। अच्छा, दूसरी बात क्या है कि जब रिकर्सन है तो एक रिकर्सिव बेस कंडीशन भी होना चाहिए जहाँ पे फंक्शन जाके स्टॉप हो जाएगा कॉलिंग आपका, है ना। तो इस केस में बेस कंडीशन क्या होगा, जब आपका एलिमेंट मैच कर जाएगा तो स्टॉप कर जाना चाहिए, है कि नहीं। तो बेस कंडीशन इस केस में क्या होगा कि अगर सर्च आइटम इक्वल टू किसके हो, ए मीड के, तो हम क्या कहेंगे, रिटर्न करो मीड, और यहीं पे स्टॉप कर जाएगा, बात खत्म हो गई। अगर ऐसा नहीं है तो हम दूसरे केस पर आएंगे, कहीं सर्च आइटम मिड एलिमेंट से बड़ा तो नहीं है, अगर बड़ा है तो फिर से हम बी एस सर्च को कॉल करेंगे, लेकिन किसके लिए कॉल करेंगे, राइट साइड में हम जाएंगे, क्योंकि हमको पता है कि binary search सर्च ऑपरेशन हम तभी अप्लाई करते हैं जब मेरा एलिमेंट जो गिवन इनपुट एरे होता है वो क्या होता है, सॉर्टेड लिस्ट में होता है। तो अगर ये सर्च एलिमेंट बड़ा है मिड एलिमेंट से तो निश्चित तौर पे वो मिड एलिमेंट के राइट में होगा, तो लेफ्ट में चेक करने का ज़रूरत ही नहीं है। तो जो लेफ्ट पोजीशन है उसको हम लोग मिड प्लस वन कर देंगे और हाई को हाई ही रहने देंगे, सर्च एलिमेंट पास करेंगे। अगर ये दोनों केस नहीं है तो इसका मतलब क्या है कि सर्च एलिमेंट लेफ्ट पोजीशन में है, लेफ्ट साइड में है। तो उस केस में क्या करेंगे हम लोग, फिर से binary search को कॉल करेंगे, लेकिन इस केस में लेफ्ट में जाना है तो हाई इंडेक्स को अपडेट करेंगे। तो this is all about the binary search function calling in the recursive case, right. अब इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल को और एक्सप्लोर कर लेते हैं ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाए। तो जब ये फंक्शन कॉल होगा, लेट सपोज कि ये आपका इनपुट एरे है गिवन और आपका सर्च आइटम सेवन है, तो शुरू में जो आपका एलिमेंट होगा एल और एच की वैल्यू है ना, यही तीनों वैल्यू अपडेट होते रहेगा। तो एल की वैल्यू क्या होगी शुरू में, जीरो होगी, और एच की वैल्यू क्या शुरू में होगी, एच फोर होगी, है कि नहीं, जीरो। ये एल की वैल्यू क्या है जीरो, एच की वैल्यू क्या है फोर, और सर्च एलिमेंट आपका क्या है सेवनटीन, और ए क्या है आपका गिवन इनपुट एरे जो कि सॉर्टेड लिस्ट को स्टोर करता है। फाइन। अब यहाँ पर देखिए होगा क्या आपका कि जब ये फंक्शन कॉल होगा तो चेक करेगा कि क्या हाई इंडेक्स लोअर इंडेक्स से बड़ा है, यस साहब, four is greater than zero, condition is true. तो क्या फाइंड करेगा, mid plus one. Mid plus one find करने के लिए इन दोनों को प्लस करके डिवाइड टू कर देगा, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, zero plus four divide by two हो जाएगी।
अब चेक करेगा कि क्या सर्च आइटम ए टू के बराबर है, यानी सेकंड पोजीशन पर जो एलिमेंट है उसके बराबर है। सर्च आइटम क्या है आपका, यहाँ देखिए सेवनटीन, क्या सेवनटीन फिफ्टीन के बराबर है? मीड अभी यहाँ आपका ये ढूंढा है, है ना, तो क्या सेवनटीन फिफ्टीन के बराबर है? Sorry no, it is not equal. तो अब आप क्या चेक करेंगे, सेकंड कंडीशन, जब ये कंडीशन फॉल्स होगा तो नेक्स्ट टिप पर आएगा कंट्रोल आपका। तो ये चेक करेगा कि क्या सर्च एलिमेंट जो है कि अभी क्या है आपका सेवनटीन, अब कंप्यूटर को यहाँ क्या दिखेगा seventeen greater than a mid, mid के जगह क्या है आपका फिफ्टीन, तो yes this condition is true now. तो फिफ्टीन अगर सेवनटीन अगर बड़ा है फिफ्टीन से, तो अब आप अपडेट क्या करेंगे, तो आपको पता है फंक्शन कॉलिंग जब होता है तो वन बाय वन जो है वो वैल्यू क्या होता है एक दूसरे में कॉपी होता है। तो ए तो ए में एज इट इज जाएगा, लेकिन अब चूंकि मेरा एलिमेंट जो है वो सेवनटीन बड़ा है मिड से, तो अब हमारा जो एरे है उसमें राइट साइड में ही आपका एलिमेंट सर्च होना चाहिए, है ना। तो ये जो एल है वो कहाँ चला जाएगा, राइट में, और मीड के राइट में, है ना। तो मीड के राइट में ले जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एल को अपडेट करना पड़ेगा। कितने से, मीड प्लस वन, यानी मीड की वैल्यू टू है, तो अब यहाँ पर जो ये पास हो रहा है ये क्या पास हो रहा है, टू प्लस वन यानी कि थ्री। तो यहाँ जो एल वैल्यू रिसीव करेगा वो क्या रिसीव करेगा, थ्री, और एच को तो एज इट इज रखेंगे भाई, फोर तो फोर है रहने दीजिए, और एस आई जो है वो सेवनटीन जो है वो अपना जाएगा, एस आई में आपका क्या है सेवनटीन, तो इसको तो चेंज नहीं किया जा सकता। सर्च एलिमेंट कभी चेंज कीजिएगा क्या, नहीं ना, पूरे होल प्रोसेस में search element will be same. तो ये बात खत्म हो गई आपकी। अब ये जब फिर से कॉल करेगा, अब क्या चेक करेगा कि साहब क्या अभी भी हाई ग्रेटर देन है एल से, yes, four is greater than three, yes good. इसका मतलब आगे का प्रोसेस होगा, क्या होगा, तो मीड फाइंड करेगा L plus H divide by two. अच्छा एल प्लस एच को जोड़िएगा आप, फोर प्लस सेवन थ्री, तो क्या हो जाएगा सेवन डिवाइड बाई टू, तो कितना निकल के आएगा, इंटीजर डिवीजन हो रहा है, तो वैसे तो ये आएगा थ्री पॉइंट फाइव, लेकिन हम लोग यहाँ क्या लिखेंगे थ्री, इंटीजर डिवीजन हमेशा थ्री ही होगा, है ना, डेसिमल के बाद वाला को उड़ा देता है। तो आपका ए मीड और लोअर इक्वल हो गया, होने दीजिए, क्या फर्क पड़ता है हम लोग को। तो यहाँ पर आते हैं, अब क्या चेक करेंगे कि क्या मेरा मीड पोजीशन यानी थर्ड पोजीशन का एलिमेंट क्या है मेरा seventeen, yes seventeen is equal to search element भी सेवनटीन है और मीड पोजीशन पर भी आपका एलिमेंट क्या है सेवनटीन है। तो यहाँ क्या रिटर्न करेगा, मीड रिटर्न करेगा। काम खत्म हो गया, अब आपका कोई बाइंड फंक्शन कॉलिंग नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ कोई फंक्शन का नाम आप नहीं दिए हैं। जहां पर ये फंक्शन कॉल हुआ था वहां पर ये पोजीशन यानी मीड में अभी वैल्यू क्या है थ्री, तो इट विल रिटर्न थ्री नहीं, और यहीं पर ये स्टॉप हो गया। तो यही रोल है आपके बेस कंडीशन का। तो आप देख रहे हैं कि जब एलिमेंट मिल गया तब तो ठीक है, मजे मजे की बात है, आपका काम खत्म हो गया।
लेकिन ऐसा भी तो केस हो सकता है जब एलिमेंट उसमें प्रेजेंट ही नहीं हो। लेट सपोज कि ये एलिमेंट आपका सेवन ट्वेंटी सेवन हो, तो इस केस में ये कंडीशन क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। जब ये कंडीशन फॉल्स होगा तो अब की बार क्या करिएगा आप लोग, सर्च एलिमेंट फिर ये नेक्स्ट पहला कंडीशन जब फॉल्स होता है तो हम किस पर आते हैं, सेकेंड कंडीशन पर। तो यहाँ चेक करेगा कि 17 is greater than a mid, yes yes yes, 27 is greater than a mid, a mid अभी आपका क्या है, थर्ड पोजीशन पर, यानी कि 17 है ना, 17 से 27 क्या है, बड़ा है, तो होने दीजिए बड़ा, तो कहाँ जाइएगा, यही बी एस फिर से कॉल होगा। तो जब बी एस कॉल होगा तो लेफ्ट साइड का जो इंडेक्स है उसको आप चेंज करेंगे, क्या चेंज करेंगे, मीड प्लस वन करिएगा। तो मीड प्लस वन, अभी मीड क्या था, है थ्री, तो जो लोअर इंडेक्स रिसीव करेगा वो क्या रिसीव करेगा, फोर रिसीव करेगा, है ना। और हाई तो है एज इट इज रखेंगे हम लोग, और एस आई जैसे है वैसे ही। अब फिर अंदर आने से पहले इसको क्या चेक करना, हाई ग्रेटर देन लो। इस बार ये कंडीशन फॉल्स हो गया, हाई जो है फोर, फोर से बड़ा नहीं है, है कि नहीं, फोर कहाँ फोर से बड़ा है। तो जब ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगा तो इसके अंदर उसको आना ही नहीं है, control will come out from this function. कहाँ फंक्शन बैक होगा, जहां पर ये कॉल हुआ। इसका मतलब हुआ क्या कि अगर कंट्रोल इससे बाहर निकल गया तो इसका मतलब है कि ये एलिमेंट सक्सेसफुल सर्चिंग नहीं हुआ। तो बात मेरी समझ में आई, तो ये सक्सेसफुल नहीं हुआ। अब इसको, अब ये जो फंक्शन आपने लिखा हुआ है, ये फंक्शन का काम कैसे करेगा, जब तक इसको कॉल नहीं कीजिएगा ये काम तो नहीं करेगा ना। तो इसको कॉल करने के लिए हमको एक मेन फंक्शन की ज़रूरत पड़ेगी। तो मेन में हमने क्या किया है कि एक सर्च आइटम इंटीजर टाइप बना दिया है जिसमें सेवनटीन डाला है, और एक एरे बनाया है जिसमें हम इनिशलाइज कर दिए हैं ये सारे वैल्यूज को। You can do it, integer type array, array का नाम ए लिखा है, आप कुछ भी लिख सकते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट खाली छोड़ दिया क्योंकि यह वैल्यू हमने दे दिया, तो इसके अकॉर्डिंग वो अपने आप साइज ले लेगा, नो प्रॉब्लम, ठीक है, फाइन। अब यहाँ पर क्या किया हमने, ये आर यहाँ लिखा है और उसके बाद बी एस फंक्शन कॉल किया कि इसका मतलब क्या होगा, जब फंक्शन कॉल मेरा रिटर्न करेगा तो वो वैल्यू किस में असाइन करेगा, आर में। तो जैसे ही यहाँ बी एस पर कंट्रोल आएगा, अच्छा उससे पहले हमको क्या चाहिए, एरे का साइज चाहिए। अब एरे का साइज कैसे निकालेंगे, तो साइज ऑफ एक इनबिल्ट फंक्शन है उसको हम इंटीजर एन में स्टोर कर ले रहे हैं, ठीक ना। तो साइज ऑफ एट जैसे ही डालेंगे तो ये एरे का पूरा एलिमेंट का साइज, अगर मान लीजिए इंटीजर का दो साइज हम लोग बाइट मानते हैं, तो चूंकि यहाँ फाइव एलिमेंट है तो टेन बाइट इसको ले लेगा, divide by size of A zero, यानी सिंगल एलिमेंट का आइटम, ओके। तो यहाँ पर ए जीरो मतलब एक एलिमेंट का साइज क्या हो जाएगा, टू, तो फाइव डिवाइड बाई टू क्या हो जाएगा आपका, सॉरी टेन डिवाइड बाई टू क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो साइज आप यहाँ क्या रिटर्न कर दिया, आपका कंप्यूटर अपने आप इसमें स्टोर कर देगा फाइव, ओके। अब जैसे ही यहाँ फाइव आएगा तो ये बी एस फंक्शन कॉल होगा, control will go to this place, है ना। तो अब वो क्या क्या वैल्यू लेके जा रहा है, ए ए एरे पूरा इसमें कॉपी हो जाएगा, जीरो लोअर इंडेक्स तो शुरू में जीरो ही रहेगा, हाई क्या हो जाएगा, फाइव है तो ये क्या है, फोर है, है ना, तो एन माइनस वन लिखेंगे हम लोग, और सर्च आइटम जो इसमें इनिशलाइज किए हैं वो आपका लेके आएगा।
अब जब ये कंट्रोल, अब ये जैसे यहाँ पर सर्च अनसक्सेसफुल हुआ, ये कंट्रोल वापस बैक हो गया, तो जब ये ये कंडीशन फॉल्स होगा तो भी कंट्रोल बैक होगा। जब ये कंट्रोल बैक होगा तो कहाँ बैक होगा, आपको पता है फंक्शन कॉलिंग जहाँ होता है वहीं कंट्रोल बैक होता है, तो यहीं पर बैक होगा। अब यहाँ पर क्या बैक होगा, ये कोई गार्बेज वैल्यू लेके आएगा, चूंकि ये जब रिटर्न हो रहा है तो कोई पर्टिकुलर वैल्यू तो आप रिटर्न कर रहे नहीं है, तो ये कोई गार्बेज वैल्यू लेके आएगा और वो क्या करेगा, आर में असाइन करेगा। तो अब कहता है कि अगर ये आर क्या हो, माइनस वन हो, क्या हो आपका, माइनस वन हो, है ना, तो अगर ये, या फिर आप यहाँ पर ऐसा भी कर सकते हैं कि इफ कंडीशन के बाद ये जब कंडीशन फॉल्स होता है तो यहाँ पर रिटर्न माइनस वन ही कर दीजिए, तो गार्बेज का भी कोई चक्कर नहीं है ना, कि ये वाला पार्ट तभी एग्जीक्यूट होगा जब ये कंडीशन ट्रू होगा, और जैसे ही ये कंडीशन फॉल्स होगा तो क्या रिटर्न करो, माइनस वन। जैसे ही ये माइनस वन रिटर्न करेगा तो आप क्या लिखेंगे, ओ सॉरी सर्च इज अनसक्सेसफुल, कुछ एलिमेंट मिला नहीं। लेकिन अगर ये यहाँ से रिटर्न मीड किया तो आप क्या लिखिएगा, सर्च इज सक्सेसफुल, और मीड का वैल्यू किसमें स्टोर होगा, आर में। क्यों? क्योंकि रिटर्न बार बार आपको मैं समझा रही हूं कि जहां से फंक्शन कॉल होता है वहीं वैल्यू रिटर्न होता है। तो अगर यहां पर कंट्रोल बैक होगा तो मीड रिटर्न करेगा तो यहीं पर ये वैल्यू आएगा, तो ये मीड की वैल्यू किसमें स्टोर होगी, आर में। अब ये स्टोर कौन करेगा, दिस असाइनमेंट ऑपरेटर, ठीक है ना। तो ये सब बेसिक बातों के लिए भी हमने अलग से प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो डाल रखे हैं, तो आप उसको जा करके देख सकते हैं, ठीक है। तो हमको लगता है कि आपको ये बात हमारी अच्छे से समझ में आ चुकी है, है ना। तीन ही केस तो है, या तो सर्च एलिमेंट मीट के बराबर हो जाएगा, अगर हो जाएगा तो रिटर्न करो मीट, अगर नहीं हुआ तो सर्च एलिमेंट बड़ा होगा, अगर बड़ा होगा तो हम राइट साइड में जाएंगे, राइट साइड में हम लोअर इंडेक्स को अपडेट करेंगे, मीड प्लस वन, हाई को एज it छोड़ देंगे। और अगर ये दोनों केस नहीं है तो तीसरा केस होगा, लेफ्ट साइड में होगा, लेफ्ट साइड में होगा तो हम लेफ्ट इंडेक्स को एज इट इज रखेंगे और हाई को क्या करेंगे, मिड से पहले कर देंगे, और तो कोई केस है नहीं। और ये सब काम तब तक होगा जब तक हाई मेरा क्या है, एल के बराबर बड़ा हो, या फिर जब ये हमारा सर्च है ना, और ये रुकेगा कब प्रोग्राम, तो या तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाए और रिटर्न माइनस वन कर दे, है ना, या फिर आपका ये कंडीशन ट्रू हो गया तो भी आपका ये स्टॉप हो जाएगा, क्योंकि यहाँ रिटर्न मीड करेगा। मीड कहाँ रिटर्न करेगा, जहां पर फंक्शन कॉल हुआ है, ठीक है। तो इस बात को हम समझते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। प्लीज नोट डाउन कीजिए इसको, आप अपने कॉपी पर लिख करके जो भी हमने इसमें यहाँ समझाया है इसको आप कॉपी पर लिखिए और एक बार और वीडियो देख लीजिए, चूंकि इसमें कॉम्प्लेक्स है, एक तो फंक्शन कॉलिंग है, फिर रिकर्सन भी है, तो लेकिन एक बार और वीडियो देख लीजिए, आपको समझ में निश्चित आएगा। फिर भी अगर कोई क्वेरी है तो please comment me on my WhatsApp number as well as on my video comment section. I am going through each video, ठीक है। तो इसी के साथ मैं वीडियो को बाइंड अप करती हूँ। Thank you, take care, bye. अपने एग्जाम की तैयारी करते रहिए अच्छे से। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.